हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बहुत बढ़िया सब कुछ। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो electrical energy पर होने वाला है, ठीक है। हमने पीछे जो रेजिस्टेंसेस होते हैं कैसे कंबाइन करते हैं, अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स भी हम लोग कर लिए, सीरीज कॉम्बिनेशन पैरेलल कॉम्बिनेशन हम लोग ख़त्म कर लिए। और उसके बाद जो हम लोगों ने क्या एडवांटेज होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन का सीरीज कॉम्बिनेशन के ऊपर, वो भी हम लोगों ने कर लिया। तो अब जो टॉपिक आता है वो electrical energy आता है, ठीक है, वो हम लोग आज देखेंगे। एक और इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे रहे हैं कि मैं डेली 5 बजे शाम में ऑनलाइन आके पढ़ा रहा हूँ, लाइव आके पढ़ा रहा हूँ, तो लाइव क्लास ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पे chemical reaction and equation chemistry का चैप्टर चल रहा है वहाँ पे, तो डेली में 1 घंटा से ज़्यादा देर लाइव वहाँ पे रह रहा हूँ, तो कृपया करके आप उस लाइव को ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर अच्छे से आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वहाँ मैं सॉर्ट आउट करूँगा। आप वहाँ चैट पर लिखोगे, मैं पढ़ूंगा और उस चीज़ को मैं बताऊंगा। जो भी प्रॉब्लम होगा सब कुछ वहाँ पे हो जाता है। लेकिन अभी यहाँ पे नहीं ना हो पाएगा, अभी जो भी प्रॉब्लम होगा वो चीज़ मैं नहीं कर पाऊँगा ना, एक एक इंडिविजुअल प्रॉब्लम को कैसे सॉल्यूशन कर पाऊँगा। इसी के लिए वहाँ पर आप आइए लाइव, आपका जो प्रॉब्लम वहाँ सॉर्ट आउट होता है। 5 बजे डेली मैं लाइव आता हूँ, ठीक है। तो चलिए electrical energy क्या होता है पहले ये डिफाइन कर लेते हैं। तो भैया electrical energy क्या होता है, तो लिखिएगा, the energy caused by the movement of electron from one place to another place known as electrical energy, electrical energy, electrical energy. Yes, कहने का मेरा मतलब है कि electrical energy क्या होता है कि मान के चले सपोज ये वायर है, ये वायर है मान लेते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन, ये एक्स पॉइंट है, ये वाई पॉइंट है, इसमें इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन। तो अगर इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं तो कोई भी चीज़ अगर मूव करता है तो उसको एनर्जी लगता है ना जी। कोई भी चीज़ को काम करने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? एनर्जी की आवश्यकता होती है। तो इलेक्ट्रॉन को भी कुछ ना कुछ एनर्जी लगाना पड़ेगा, यानी यहाँ पर कुछ ना कुछ एनर्जी लगेगी। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होता है? <clears throat> इलेक्ट्रॉनों के द्वारा एक स्थान से दूसरा स्थान अगर जाया जा रहा है और उसके द्वारा जो एनर्जी का खपत कर रहा है, इलेक्ट्रॉन जो एनर्जी खपत कर रहा है उसी को बोलते हैं electrical energy, ठीक है। I think आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब electrical energy जो होता है उसको ई से डिनोट करते हैं, डिनोटेड बाय denoted by letter E, E से डिनोट करते हैं एनर्जी को। अब एनर्जी का जो होता है ना एसआई यूनिट जो होता है, एसआई यूनिट, एनर्जी का जो एसआई यूनिट होता है वो क्या होता है बाबू, आप लोग को पता है, जूल होता है, जिसको जे से लिखते हैं, ठीक है। इतना बात I think समझ में आ रहा होगा ना। गर्मी लग रहा है बहुत ज़्यादा हमको, क्यों गर्मी लग रहा है? क्योंकि पंखा को बंद करके करना पड़ता है, क्योंकि इधर जो है ना पंखा नहीं बंद करूंगा तो फिर साउंड चलाएगा ना, ठीक है। तो इतना बात I think समझ में आ गया होगा कि ऐसा यूनिट electrical energy का जूल होता है डेफिनेटली। अब इसका जो फॉर्मूला होता है, एनर्जी का एक फॉर्मूला होता है जिसको VIT भी बोलते हैं। ये फॉर्मूला जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसे? तो एनर्जी is equal to, यहाँ पर V का मतलब होगा पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। उसके बाद I का मतलब है इलेक्ट्रिकल या electricity या इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट। यहाँ पे T का मतलब होता है टाइम, समझ में आ रही है। और E का मतलब तो आपको पता ही है कि एनर्जी होता है electrical energy, electrical energy, ये सारा चीज़ आपको पता है। तो इतना बात हमने लिखाया, तो इसको जल्दी जल्दी फटाफट से नोट कर लीजिए। अरे भैया नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वैसे भी आज बहुत गर्मी लग रहा है, जल्दी कीजिए आप लोग, ठीक है, जल्दी कीजिए, ठीक है। तब तक मैं पसीना पोंछ लेता हूँ इधर, यार जल्दी कीजिए आप लोग। चलिए आप लोगों ने कर लिया है, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। <coughs> मिटा दूं मैं? ओके। अब यहाँ पे बहुत सारा चीज़ अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, टेंशन नहीं लेना है आपको। <coughs> V equal to I into T, मतलब एक चीज़ हम कर लेते हैं यहाँ पे। मान के चलिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक बल्ब यहाँ पे कनेक्टेड है और यहाँ एक बैटरी भी कनेक्टेड है, प्लस माइनस, और ये मान let see V potential difference भी है। अब डेफिनेटली है कि अगर यहाँ पर इलेक्ट्रिक बल्ब है तो इसका ना कुछ ना कुछ यहाँ पे ये कॉइल होगा ना, कॉइल तो होगा इसके अंदर, ठीक है। अब उस कॉइल का रेजिस्टेंस होगा, उस रेजिस्टेंस को मान लेते हैं let see R, ठीक है। अब इधर से इधर कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिक करंट भी आएगी जिसको मान लेते हैं आई। अब ये पोटेंशियल डिफरेंस भी है। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन दौड़ेगा तो इसका कुछ ना कुछ एनर्जी होगा, वही बात है, energy equal to V I into T, मतलब energy equal to V into I into T, ये एक फॉर्मूला होता है। इससे देखिए हम लोग अभी कितने फार्मूला बना लेंगे, इससे कितना फार्मूला बन जाएगा।
ओम्स लॉ के हिसाब से क्या जानते हैं हम लोग? ओम्स लॉ के हिसाब से हम लोग जानते हैं V is equal to I into R, ठीक है, ये बात हम लोग जानते हैं ना। तो V की वैल्यू यहाँ पर I into R हो गई। अगर V की वैल्यू I into R है, अगर मैं यहाँ पे पुट कर दूँ तो E is equal to V के जगह पे मैं I into R लिख सकता हूँ, ध्यान से। तो I into R मैंने लिख दिया और ये पहले से I है इंटू I और पहले से T है। अब क्या हो जाएगी, एनर्जी की एक और फार्मूला हो जाएगा, वो क्या है, आई आई बोले तो I square into में ये R और इंटू में ये T। ये देखिए एक और फार्मूला बन गया ना, एनर्जी का एक और फार्मूला बन गया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इस I को अगर, यानी ये देखिए पहला नंबर फार्मूला, ये दूसरा नंबर फार्मूला। अब मैं यहाँ पर इस एनर्जी वाले में से मैं अगर इस I को हटाना चाहूँगा तो मैं कैसे करूँगा, अगर ये I अगर इधर आएगी तो I की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, V बटे R हो जाएगी। अब यहाँ पे I के जगह पे V बटे R डाल दीजिए आप, ठीक है। तो I के जगह पे V बटे R डाल दीजिए, यानी तीसरी फार्मूला क्या बन सकता है, energy is equal to I के जगह पर अब क्या हो जाएगा, V by are और इसका होल स्क्वायर इंटू में आर और इंटू में टी, ठीक है। अब यहाँ पे जगह नहीं है, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। एनर्जी is equal to क्या हो जाएगी, यानी we square अब बाय में आर स्क्वायर इंटू में आर और इंटू में टी। आर से एक आर कट जाएगी तो एनर्जी क्या हो जाएगी, we square by are और इंटू में टी, ठीक है। ये इधर जगह नहीं है, मैंने इधर कर लिया हूँ। तो देखिए ये फार्मूला भी हो जाएगा। तो इतना बात I think समझ में आ रहा है ना, कितना सारा फार्मूला हो गया यहाँ पर। अभी मैं सारा फार्मूला या आप लोग को याद कर लेना है। अगर आपसे याद आप रट्टन विद्या पर नहीं बिलीव करते हैं तो आप सिर्फ ये याद रख लीजिए और सब पर वैल्यू डालते रहिए, आपको मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर सारा फार्मूला फिर से लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे इसको मिटा के सारा फार्मूला मैं लिख दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे पहला फार्मूला है energy is equal to VIT। दूसरा फार्मूला हम लोगों ने क्या निकाला यहाँ पे, energy is equal to I square into R into में टी। फिर तीसरा हम लोगों ने क्या निकाल लिया, E is equal to V square by R into T, ठीक है। हम लोगों ने इतना निकाल लिया, ठीक है। तो I think इतना बात I think समझ में आ गया होगा आपको। तो जल्दी जल्दी फटाफट लिख लीजिए है, तो जल्दी फटाफट ये सारा बात लिख लीजिए। तो आप जल्दी से फटाक से फुर्र।